आज हमारी बैटक हुई कम से कम दाई गंटे तक हमने बहुत से विशे पे चर्चा किये खास करके चुनाओ और चुनाओ के वक्त क्या-क्या कमजूरिया हो सकते हैं और क्या-क्या कठिनाईया आ सकते हैं किस डंग से उन चीजों को हम निबाना है और करेक्शन कर लेना है और हमारे कार्यकरताओं को जो इंस्ट्रक्शन देना है तो उसके बारे में आज हम डेटेल चर्चा करके काउंटिंग के दिन जो हमको केर लेना चाहिए और हमारे कार्यकरताओं अब बहुत से गटबंदन पार्टी के नेता लोग पहले ही वो तै करके अपने केडर को बहुत से बार बोले हैं लेकिन फिर भी हम मैंजे प्रिकॉशन आज सब मिलके सब को एकी एक किसारा देना था कि हम किस डंग से इस आतेल चुनाओं के दिन लड़ना चाहिए और बोलना चाहिए ये चीज़ पे हमने चर्चा की दूसरा हमारा जो गटबंदन का जो एक दिरने ये है कि हम जो आज बीजे पी और उनके साथी लोग खास करके एक्जीट पोल पे बहुत वो लोग चर्चा करेंगी और इसी लिए लोगों में कन्फियूजन नहीं होना और ओ जो नेरेटिव देने की कोशिश कर रहे हैं उसको हमने सचाई इस देश के लोगों को बताना चाहते हैं इंडिया गटबंधन कम से कम 275 सीते प्लस 255 से ज्यादा आएंगे कम तो नहीं आएंगे यह हमने आकलन किया कि सबी हमारे नेताओं से पूछने के बाद यह एक आकड़ा हमारे पास मिला है और इस आकड़े में कोई बदलाव नहीं है ये एक जनता की सर्वे है, हमारा सर्वे नहीं है, जो जनता ने सीधा हमारे को कहा है और हमारे नेताओं को जो information दिया है, ये information पहुंचाया है, उस आधार पर ये हमने आज आप लोगों को बता रहे हैं सरकारी सर्वे तो होते हैं, क्योंकि उनके पास बहुत से आकड़े बनाने का, बिगाडने का ये पहले से भी है और उनके चन जो मीडिया के दोस्त है, उसको हाई फाई करके वो भी लोग बताते हैं इसलिए हम आपको सत्य बताना, रियालिटी बताना, जनता का क्या मन है, जनता जो कहिती है, वो हम आपके सामने रख रहे हैं और पूरे ओल पार्टी का एक, दूसरा भी एक इंस्ट्रेक्शन है कि हर केडर को इसके बारे में बताना, सिर्फ इसके लिए नहीं जो पहले महीं ने कहा, एलेक्शन में किस डंग से आकरी तक बैटना, सी फॉर्म लेना, और दूसरे जो फॉर्मालिटी है, वो कंप्लीट होने तक कोई काउंटिंग हॉल से बाहर नहीं निकलना चाहिए, तिल ही गेट्स सर्टिविकेट, यह हमारे जो भी इंस्ट्रेक्श के लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूं, क्योंकि हमने इतनी कोशिस इकटा होके हमने की है, और यह इकटा होने के वज़े से आज यह फिगर आपके सामने हम रख रहे हैं, और दूसरा, हाँ, दूसरा इलेक्शन कमिशन के पास भी हम जाएंगे, हम बताएंगे, क्योंकि पहले बैलेट पेपर चन जगे बाद में गिनते थी, उसमें भी गड़वड़ी हो सकती थी, और दूसरे चीज़ों में भी गड़वड़ी हो सकती थी, इसी लिए हम एलेक्शन कमिशन के पास जाके, हमारे गटवंदन के लीडर, उनको जो कुछ भी हमारे सिकायते हैं, उनके सामने रखेंगे, और उनको करेक्शन करके, जो मोडिफिकेशन करके, जो आडर निकालना है, और हर डिस्टिक में स्टेट को वेजना है, या रिटर्निंग आफिसर को वेजे, जल से जल एक काम करें, अकल हमने समय मांगा है, और तुमारो, कल बोले तो तुमारो, तो समय मांगा है, इसलिए वो समय आते ही, हम सब लोग मिलके उनसे प्रार्थना करेंगे, कि जो जो चीजे हमने अपने मेमरेंडम में बताए हैं, उसका रैटिफाई करो, यही चीज आज अब तक हमारा हुआ मैं सब को धन्यवाद देता हूँ, जो हमारे गटवंदन के नेता लोग हैं, सबी लोग अटन्ड हो गए, और खास कर सीनियर लीडर्स, यह जो है, बालो साब भी है, केजरिवाल जी है, हमारी कलपना जी भी है, पवार साब तो पहले भी आये थे, वो पहले से तेजस्वी ह और हमारे के अकलेज जी है, और चंपन सुरेज जी है, और यह चूरी साब है, अब मेडम गांदी तो हमारी लीडर है, तो और राहुल जी है, राजा जी तो कहीं नहीं तो दिखते तो है, मालूम है, उसके बाद में हमारे CPIM के, यह मेल के नेता है, सबी हमारे सिवसेना भी है सब अब माफ करना कोई को भूल गया तो भी आपको तेकिन सब लीडर अटेंड करके सीरियसली डिसकेशन करके इस नतीजे पर हम आये हैं और निश्चित रूप से गटबंधन को भारी भव मत मिलेगी यह मैं आपको खहिने के लिए यहां ठेरा हूँ नमस्कार नहीं मैं बोला सरकारी एक जीग फोल एक नहीं नहीं बोला वही बोला इंडिया पार्टी यह है जनता का सर्वे हमारे पास है सरकारी सर्वे उनके पास है मैंने कहा थैंक्यू इतने लोग युनाइटेड है यह बालू जी आइसा ठेरे हमारे सामने वो जाड के जैसा इतने लंबे हैं और सभी लोग है केजरिवाल जी इन्हों है अकले साब है तेजेश्वी है यह चूरी साब है राजा साब है सभी लोग हम यहाँ पर पार है और मान है सबसे पर चीप पिनिश्टर पंजाब यह सभी लोग है इसलिए हम एक है एक रहेंगे हमारे को डिवाइड करने की कोशिश मत करो नमस्कार थैंक यू